तो यह देखिए गाइज हम फाइनली घर पहुंच गए हैं तो यह देख सकते हैं कि हमारा खेत है तो देखिए मूंग होता है इधर देखिए हम आपको दिखाते हैं यह मूंग यह देखिए मूंग का सीजन है ना तो यह देखिए मूंग हाई गाइज गुड मॉर्निंग कैसे आप लोग आसा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे और अपने अपने जिन्गी में मस्त होंगे तो यह देखे गाइज अभी सुबह का 7 बज के 35 मिनिट हो रहा है तो अभी उत्रे हैं और यह देख सकते हैं ट्रेन आ गय अब यहां से बस लेना पड़ेगा यह देखे हम बस में भी बैठ गए है और ठीक है तो यह देख सकते हैं गाइज हम घर पहुच गए तो मुहां धोली है और उसके बाद भूख बहुत तेज लगा हुआ था तो यह देखे खाना भी मिल गया है बोड़ा का सबजी रोटी और आम का सीजन चल रहा है तो यह देखे चलिए खाना भाणा खा लेते हैं तो देखे काफ gorquv वाहती देखिये गाईज हम फाइणली घर पहुंच गया है तो यह देख सकते हैं कि हमारा खेत है तो देखे चे मूंग होता है इधर देखें आपको दिखाते हैं इह मूंग का सिजन है तो देखिये मूंग यह देख सकते हैं मूं का दाल इसका दाल होता है जो काफी स्वादीष्ट लगता है खाने में यह देखिए इसको फार लेते हैं बीच से यह देखिए इसका दाल होता है इसको हम लोग कच्चे भी खा सकते हैं यह देखिए काफी स्वादीष्ट लगता है गाइच तो गाउं तो ठीक है आप हम गाउं आ गए है तो आपको तीन से चार या पांच एक सप्ता हो सकता है रहे तो आपको गाउं का ही ब्लोग देखने का मिलेगा तो चलिए ठीक है थाइंक्यू धन्यवाद तो फाइनली गाइज हमारा खाना पीना का बक्त हो गया देखिए रोटी भूंजिय और आम तो चलिए कैसा बना है तो चेक कर लेते हैं बहुत दिन के बाद धर का खाना खाने के लिए मिल रहा है यह देखिए तो बहुत अच्छा है एक फ्लाम भी टेस्ट कर लेते हैं काफी रशिदा रहें पर मेंजर तरफ पचास रुपे किलो आम मिखता है आपके तरफ कितना भी का जरूर कॉमेंट करके बताई है तो फाइनली गाइज हमारा खाना पीना हो गया है आसा करते हैं कि आप लोग भी खाली हूं आज के लिए इतना ही थैंकि ओल दबेस झाली हाईब जया है ठवर ठाना है तो कि अ उसे हुआ आप कितना गली का जरूर का शली हर दजबे इतना है थार। कितना है लोगए डिश्स भाइए आज है कि आपके लोग घुए आगादा है जया है तो फुरा टाली है जहर जो इंदा है जया है जह लोग भीत बिएमार